Hello friends, welcome to current exam YouTube channel. आज हो चुके हैं तेईस अप्रैल 2020 और 23 अप्रैल 2020 से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी आपके लिए इस वीडियो के अंदर लेकर आए हैं। साथ ही इन प्रश्नों से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट इस वीडियो के अंदर जानेंगे, लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब देख लेते हैं तेईस अप्रैल 2020 से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं उन सभी को। तो पहला क्वेश्चन है, लॉकडाउन के बीच किसानों को सुरक्षित रखने और उन्हें जागरूकता करने के लिए किसने सत्रह विशेष दिशा निर्देशित जारी करे हैं? तो आपको बताना है लॉकडाउन के बीच किसानों को सुरक्षित रखने और उन्हें जागरूक करने के लिए किसने सत्रह विशेष दिशा निर्देशित जारी किए हैं? तो ये किए हैं कृषि मंत्रालय ने। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कृषि मंत्रालय ने सत्रह विशेष दिशा निर्देशित जारी किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, फेसबुक ने हाल ही में मुकेश अंबानी की कंपनी जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड में कितने फीसदी हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है? तो आपको बताना है जो फेसबुक कंपनी है उसने मुकेश अंबानी की जो कंपनी है जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड उसमें कितनी हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है नौ पॉइंट नौ नौ फीसदी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नौ पॉइंट नौ नौ फीसदी हिस्सेदारी अब फेसबुक खरीदेगी जियो की कंपनी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिएन लूंग ने देश में आंशिक प्रतिबंध कितने तारीख तक बढ़ाने के लिए है जो कि चार मई को समाप्त होने वाला था? तो आपको बताना है जो सिंगापुर के प्रधानमंत्री हैं ली सियन लूंग ने आंशिक प्रतिबंध कितने तारीख तक के लिए बढ़ा दिया है जो कि चार मई को समाप्त होने वाला था? तो ये बढ़ा दिया है एक जून तक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एक जून तक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को शीर्ष विज्ञान बोर्ड का सदस्य नियुक्त किया है? तो आपको बताना है जो अमेरिका के समय राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, उसने भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को शीर्ष विज्ञान बोर्ड का सदस्य नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Sudarshan Babu. Sudarshan Babu को अमेरिकी जो अमेरिकी नागरिक हैं को शीर्ष विज्ञान बोर्ड का सदस्य चुना गया और ये भारतीय मूल के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पृथ्वी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बाईस अप्रैल। और इसकी जो इस बार की थीम थी वो आपको बता दूं, क्लाइमेट एक्शन। जी हाँ, क्लाइमेट एक्शन इस साल 2020 की थीम है पृथ्वी दिवस की। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है।
हाल ही में सीमा सड़क संगठन ने राज्य के ऊपरी सुबनसिरी जिले में सुबनसिरी नदी के ऊपर दोपोरिजो में 430 फीट लंबे बेली पुल का उन्नयन किया। तो आपको बताना है कौन से राज्य के अंदर ये किया है। ऊपरी सुबनसिरी जिले में सुबनसिरी नदी के ऊपर दापोरिजो में 430 फीट लंबे बेली पुल का उन्नयन किया है, यानी उद्घाटन किया है। तो ये सुबनसिरी जिला है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के अंदर जो, और ये क्या है सुबनसिरी नदी में पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सॉरी, केंद्रीय वित्त मंत्री ने 20 अप्रैल 2020 को नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से किस बैंक के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की पांचवी वार्षिक बैठक में भाग लिया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, new development bank. जी हाँ, न्यू डेवलपमेंट बैंक के अंदर जो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं उन्होंने 20 अप्रैल 2020 को नई दिल्ली के अंदर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से new development new development bank की बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की पांचवी वार्षिक बैठक में भाग लिया। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने विदेशी निवेश से जुड़े संरक्षक बैंकों को किस देश से आने वाले विदेशी निवेश की निगरानी में वृद्धि करने को कहा है? तो ये कहा है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने चीन के खिलाफ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना को लॉन्च की है? तो आपको बताना है किस राज्य के अंदर ये योद्धा कल्याण योजना लॉन्च हुई है, जो कि रा, रा, सरकार ने राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना को लॉन्च किया है राज्य के अंदर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। जी हाँ, ये योजना लागू हुई है मध्य प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय बैडमिंटन संघ और भारतीय खेल प्राधिकरण ने संयुक्त तौर पर 20 अप्रैल 2020 को किसके नेतृत्व में ऑनलाइन कोच विकास कार्यक्रम की शुरुआत की? तो ये की है पुलेला गोपीचंद के निर्देशन में। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा कि भारतीय बैडमिंटन संघ और भारतीय खेल प्राधिकरण ने संयुक्त तौर पर 20 अप्रैल 2020 को पुलेला गोपीचंद के नेतृत्व में ऑनलाइन कोच विकास कार्यक्रम की शुरुआत की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मानसून से पहले राज्य में जल निकायों को गहरा करने के लिए सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान के तीसरे संस्करण की शुरुआत की? तो ये शुरुआत हुई है गुजरात के अंदर, तो ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा गुजरात। आज का सवाल है आप लोगों के लिए, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव किसे नियुक्त किया गया है? जी हाँ, आपको बताना है हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव किसे नियुक्त किया गया है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जो आपको आंसर सही लग रहा है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको लास्ट वीडियो के अंदर यानी कि 22 अप्रैल को बता चुका हूँ, तो आपको देखना है कि आपको कितना क्या याद है कल का करंट अफेयर का। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद।